ये हैं हल्दी वाले दूद के साथ बेजोड फाइदे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों अक्सर बीमारी दर्द या चोट लगने पर हमारी मा या दादी ननी हमें हल्दी वाला दूद पीने के लिए देती हैं जिसे देखते ही हम मुँ बनने लगते हैं दूद वो भी हल्दी के साथ ये कॉंबिनेशन सुनकर ही अजीव लगने लगता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि हल्दी वाला दूद कई और सधिये गुणों से भरपूर है हल्दी की एंटी बायोटिक्स प्रॉपर्टीज और दूद में मुझूद कैलसियम जब ये दोनों एक साथ मिलते हैं तो हल्दी के दूद के और भी गुण बढ़ जाते हैं अगर आब इसके गुणों को और भी बढ़ाना चाहते हैं तो पाउडर की जगह कच्ची हल्दी का इस्तिमाल करें ये आसानी से किसी भी सबजी वाले ये वेजटेबल स्टोर्स पर मिल जाएगी बात करते हैं इनके फाइदों के बारे में पहला है पीरियेट्स के दर्द को कम करें हल्डी वाला दूद पिरियर्स के दर्द को कम करता है। इसे डिलीवरी के बाद औरतों को जल्दी रिकवरी के लिए भी दिया जयता है। इसका एक और फायदा यह भी है कि डिलेवरी के बाद इससे breast milk भी इंप्रूब होता है। अगला है हड्डिया बनाए मजबूत हल्दी में मौजूद एंटिबायोटिक्स और दूद में मौजूद कैलसियम दोनों मिलकर हड्डियों को मजबूत बनाते हैं इसलिए किसी भी तरह की बोन डैमेज या फैक्चर होने पर इसे खास तोर पर पिने की सला दी जाती है अगला है कैंसर के मरीज के लिए है बेस्ट हल्दी में पाया जाने वाला पदार्थ कर क्यूमिन कैंसर के मरीजों को रिकवरी में काफी मदद करता है अगला है ब्लेड फ्लो बढ़ाए कई बार हल्की चोट मोच या किसी तरह के दर्द से हमारे सरीर का ब्लेड सर्कुलेशन धीमा पड़ जाता है लेकिन हल्दी वाला दूद ब्लेड सर्कुलेशन बढ़ाने में माहिर है इसलिए किसी भी तरह के दर्द में हल्दी दूद दिया जाता है ताकि दर्द से निजात मिल सके अगला है अच्छी नीन आएगी हल्दी में मौझूद अच्छी नीन में अगला है सर्दी खासी से रखे दूर हल्दी वाले डूद में मौझूद एंटिबायोटिक्स सरीर के फ्री रेडिकल से लड़ते हैं यही वज़य है कि दूद में हल्दी मिलाकर पीने से बदलते मौसम में होने वाली सर्दी खासी गले की खिचच खिच और सीजनल बुखा से छुटकारा मिल जाता है अगला है वजन कम करें ऐसा माना जाता है कि हलदी दूद में मौजूद कालसियम और दूसरे मिन्र minder सरीर में मौजूद वजड को कम करते है इस वजह से हलदी वाला दूद पीने से सरीर का वजन कम होता है